इस तरह की हार्ट लाइन जिनकी भी होती है, ये अति को व्यक्त करता है। अति मतलब एक्सट्रीम। जो भी फीलिंग इनके अंदर है वो एक्सट्रीम होगा। अगर ये किसी को पसंद करते हैं तो वो एक्सट्रीम हद से ज़्यादा पसंद करते होंगे। यदि ये किसी से प्यार करते हैं तो हद से ज़्यादा प्यार करते हैं। यदि समर्पण दिखाना है तो हद से ज़्यादा समर्पण दिखाएंगे। यदि नफरत करनी है तो हद से ज़्यादा नफरत करेंगे। गुस्सा करना है तो हद से ज़्यादा गुस्सा करेंगे। स्वार्थी जहाँ होना है वहाँ हद से ज़्यादा स्वार्थी हो जाएंगे। तो जहाँ हद खत्म हो जाती है वहाँ दिक्कतें स्टार्ट हो जाती हैं। तो इनकी लाइफ में भी जो प्रॉब्लम है वो इनके खुद की वजह से ही पास्ट में भी हुई होगी और आगे भी होने वाली है। एक्सट्रीम कुछ भी अच्छा नहीं होता, हद बहुत ज़रूरी है, लिमिट बहुत ज़रूरी है। और उस लिमिट को जब आप भूल जाते हैं, आप हर इमोशन के एक्सट्रीम पे चले जाते हैं, तो सामने वाले के लिए आप एक पज़ल की तरह हो जाते हैं। आपको समझ पाना किसी के लिए भी पॉसिबल नहीं होता है। हार्ट लाइन पे बनने वाली दबाव की स्थिति आपके निजी जीवन में समस्याओं के बारे में बताती है। ऐसे लोगों की पर्सनल लाइफ में कोई ना कोई प्रॉब्लम हमेशा बनी रहती है। सिंगल लाइन की हार्ट लाइन है तो अधिकतर ऐसे लोगों की जो शादी होती है वो इनकी पसंद से ही होती है। माइंड लाइन आपकी एकदम स्ट्रेट है। यदि किसी की भी माइंड लाइन एकदम सीधी हो जाए तो सामने वाले को कंट्रोल करने की इनकी आदत होती है। इनको नहीं पसंद इनके जो लाइफ पार्टनर हैं या वो लोग जो इनके अंडर में काम करते हैं, वो इनसे बिना पूछे एक कदम भी ले। जब इनकी शादी हो जाएगी, अभी तो फ़िलहाल नहीं हुई है, लेकिन जब इनकी शादी हो जाएगी उस वक्त इनके जो लाइफ पार्टनर होंगे वो यदि इनसे बिना पूछे कहीं चले गए और इनको पता चल गया तो हाँ बिल्कुल ये बहुत गुस्सा करने वाले हैं। और जब आप सामने वाले की लाइफ को कंट्रोल करना स्टार्ट कर देते हैं तो सामने वाले को एक वक्त के बाद आप बहुत बुरे लगने लग जाते हैं, आप उनको अच्छे नहीं लगते, क्योंकि मानव जीवन या इस धरती पर जो भी जीव जंतु है उसको आज़ादी सबसे ज़्यादा पसंद है। और जब आप उसकी सबसे बड़ी खुशी पर पाबंदी लगाने लग जाते हैं तो आप कब तक ही उसको अच्छे लगेंगे। तो इस वजह से इनकी पर्सनल लाइफ अच्छी नहीं रहती है। ना सिर्फ लाइफ पार्टनर के साथ इनका कनेक्शन अच्छा नहीं रहता है, बल्कि अपने बच्चों के साथ भी। जहां इनके अंडर में कोई आ गया, बस वो सांस भी ले तो इनकी पसंद से, इनसे पूछ के, तो इस आदत को आपको बदलना होगा। लाइफलाइन इस तरह से यदि वीनस माउंट को अधिक स्पेस देते हुए आगे बढ़ते हुए दिखाई दे तो जैसे जैसे ज़िंदगी आगे बढ़ते जाएगी, जैसे जैसे उम्र इनका आगे बढ़ते जाएगा, यानी उम्र में ये बड़े होते जाएंगे, तरक्की का दायरा भी इनका बढ़ता चला जाएगा। लकलाइन आपकी स्टार्ट हुई है मून माउंट से। लकलाइन यदि आपकी मून माउंट से स्टार्ट होती है, बाहरी लोगों की मदद बहुत मिलती है। वो लोग जो आपको बचपन से नहीं जानते हैं वो हमेशा आपकी मदद के लिए तैयार रहते हैं। ऐसे लोगों को सलाह है, यदि आप कोई भी काम सोच रहे हैं, भविष्य में करना चाहते हैं, तो उसकी प्लानिंग आप उस काम के होने से पहले किसी के भी साथ शेयर मत कीजिएगा। या तो वो काम होगा नहीं, और अगर हो भी गया तो जो उम्मीद आपने उस काम से रखी थी वो उम्मीद आपकी पूरी नहीं हो पाएगी, यानी आउटपुट उस काम का अच्छा नहीं आएगा।
आपकी हथेली पर बनने वाले कुछ साइनों को देख करके इस बात का पता चल रहा है कि आप ऐसे काम में भविष्य में जाने वाले हैं जहाँ यात्राएँ बहुत होंगी, TRAVELLING बहुत होगी और वो यात्राएँ आपके लिए शुभकारी होगी, यानी आपको बेनिफिट बहुत देने वाली है। तो भविष्य में आप ऐसे काम से जुड़ने वाले हैं जहाँ TRAVELLING काफ़ी ज़्यादा रहने वाली है। एक अच्छी बात क्या है कि आप कभी भी किसी के भी ऊपर डिपेंड नहीं होने वाले हैं। ऐसा होता है ना कि जब जो गार्जियन होते हैं, पेरेंट्स होते हैं, एक वक्त के बाद बच्चों के ऊपर डिपेंड करना स्टार्ट कर देते हैं, लेकिन आपके साथ ऐसा नहीं होगा। आप कभी भी किसी के भी ऊपर डिपेंड नहीं होने वाले हैं, यानी आप ऐसा काम करने वाले हैं जो निरंतर पूरे जीवन आपको करना होगा, जैसे कि बिजनेस। गवर्नमेंट जॉब की बात की जाए तो नहीं, ये हथेली वैसी नहीं है। हाँ, इस तरह की हथेली एक डॉक्टर का हो सकता है क्योंकि उनका अपना प्राइवेट काम भी होता है। तो ऐसा जॉब जहाँ आपका खुद का भी काम हो, जहाँ गवर्नमेंट की रोक टोक ना हो, जहाँ एक लिमिट ना हो एज की कि भाई इस उम्र तक तो आप काम कर सकते हैं, इसके बाद नहीं कर सकते, वो लिमिट नहीं, तो आप पूरे जीवन काम करने वाले हैं, तो ये अच्छी बात है। सनलाइन आपकी काफ़ी स्ट्रांग है। इस तरह की सनलाइन जिनकी भी हथेली में होती है, ये लोग या तो बिजनेस में जाते हैं या पॉलिटिक्स में जाते हैं। तो आपका बिजनेस में जाना मुझे ज़्यादा लग रहा है, पॉलिटिक्स में नहीं लग रहा, क्योंकि आपका कम्युनिकेशन उतना स्ट्रांग नहीं है। हाँ, बिजनेस में आप बहुत अच्छा करने वाले हैं और आने वाले टाइम में आप कोई ऐसा काम करेंगे जहाँ आपका विदेश आना जाना लगा रहेगा, विदेशी धरती से आपका संपर्क बनेगा और वहाँ से कमाई ज़्यादा होगी। कुछ ऐसा काम आप करने वाले हैं। आपकी किस्मत अचानक बदलेगी। अभी तो फिलहाल लक आपके फेवर में नहीं है, कब से होगा वो टाइम मैं आपको बता दूंगी, लेकिन अचानक किस्मत बदलेगी आपकी, रातों रात जिसको कहते हैं। इस तरह का साइन जिनके भी हथेली में होता है, ऐसे लोगों का जैसे लॉटरी लग जाना, शेयर मार्केट में पैसे लगाए, बहुत अच्छी इनकम हो गई, ये शो करता है। लेकिन जब साइन है तो उसका रिजल्ट आपको तभी मिलता है जब लक आपके फेवर में होता है। और ये कैसे पता चलता है? ये लाइफ लाइन या माइंड लाइन के जरिए पता चलता है कि लक कब से आपके फेवर में है। तब आप उस काम में अपनी किस्मत को आजमाएंगे तो सफलता मिलेगी। अदरवाइज अगर लक आपके फेवर में नहीं है और आपने साइन के बेसिस पर कोई कदम उठाया तो रिजल्ट नहीं मिलेगा, क्योंकि जब लक फेवर में नहीं है तो कोई भी पॉजिटिव साइन आपको रिजल्ट नहीं देगा, वो मंद रहता है, सोया हुआ रहता है। और जब किस्मत आपके पक्ष में होगा तो वो उठ जाएगा, जग जाएगा। आपकी हथेली में नेशनल और इंटरनेशनल दोनों फेम है। अब जब मैंने ये कहा तो इसका मतलब ये नहीं कि सेलिब्रिटी फेम है, नहीं, उसका अलग होता है। ये होता है कि आपको आपके काम की वजह से विदेश के लोग जानेंगे। जैसे मान लो कि कोई प्राइवेट जॉब में काम कर रहे हैं, वो ऐसी कंपनी में काम कर रहे हैं जो कि फॉरेन की है, तो वहाँ के लोग इनको जान रहे हैं, या फॉरेन में जाकर के वो काम कर रहे हैं, या ऐसा बिजनेस कर रहे हैं जिसके जरिए विदेशी धरती के लोग इनके संपर्क में आ जाएं।
आपको तरक्की बहुत बड़ी मिलेगी। सन माउंट पर बनने वाला ट्रायंगल का जो साइज़ होता है वो आपकी तरक्की को कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली बता देता है। ट्रायंगल का साइन हथेली में सबसे पॉजिटिव माना गया है। ये कहीं भी हो, किसी भी माउंट के ऊपर हो, किसी भी लाइन के ऊपर हो, हमेशा अच्छा रिजल्ट ही देता है। और सन माउंट पर यदि ट्रायंगल का साइन है, बड़ा साइज में है, तो इसने क्या किया, उस माउंट की पॉजिटिविटी को बढ़ा दिया। अब सन माउंट क्या करता है, सन किस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है, ये आपको फेम देता है। अब आपके पास फेम है, फेम कैसे आता है? जब आप किसी फील्ड में बहुत अच्छा कर रहे होते हैं, और जब आप अपने फील्ड में अच्छा कर रहे हैं, आपके पास फेम है तो पैसा तो आएगा, तो इनडायरेक्टली ये पैसे को भी बताता है, तो बहुत पैसा है आपकी हथेली में। लाइफ पार्टनर आपकी मुझे वर्किंग नहीं लग रही हैं, क्योंकि इनकम के जो सोर्स हैं वो एक ही हैं। या हो सकता है कि शादी भले आपकी वर्किंग वुमन से हो, गर्ल से हो, माफ़ कीजिएगा, लेकिन वो जॉब फिर छोड़ देंगी, उनको ज़रूरत नहीं होगी जॉब करने की। ये वाली लकीर जिनके भी हथेली में होती है, ऐसे लोगों को अकेलापन बहुत अच्छा लगता है। अपने आप के साथ वक्त गुजारना, प्रकृति के साथ वक्त गुजारना, ज़्यादा बातचीत करना पसंद नहीं होता। और वैसे ये साइन बताता भी है कि जितना आप अकेले रहेंगे आप उतनी तरक्की करेंगे। एक तरह से ये भी है कि ऐसे लोग यदि समूह में बैठ कर के बातचीत करते हुए चाहेंगे कि जैसे दुनिया में लोग तरक्की कर रहे हैं, बात भी कर रहे हैं, काम भी कर रहे हैं, तो मैं भी उसी तरह उसी पैटर्न को फॉलो करूँगा, तो शायद उतनी तरक्की उनको नहीं मिल पाएगी। जब तक कि आत्ममंथन नहीं करेंगे तब तक तरक्की मिलनी मुश्किल है। ये साइन ये भी बताता है। और इस तरह से जुपिटर के माउंट पर यदि आपको छोटे-छोटे यव के साइन दिखाई दे तो पर्सनल लाइफ में प्रॉब्लम, रिश्ते अच्छे नहीं रहते, चाहे वो फैमिली के साथ हो, दोस्तों के साथ हो, बहुत अच्छे रिश्ते नहीं रहते, दिक्कत तो रहती है। सैटर्न के माउंट पर यदि ट्रायंगल, माफ़ कीजिएगा, स्क्वायर का साइन है, तो ये आपको जैसे कुछ ऐसे इंसिडेंट जो कि आपके हेल्थ के लिए ठीक नहीं है, जो कि आपकी लाइफ के लिए ठीक नहीं है, उससे आपको प्रोटेक्ट करता है। और साथ ही पुश्तैनी ज़मीन जायदाद वाले मामले में आसानी से आपको वो जो ज़मीनें हैं, वो जो पैसे हैं, आपको मिल जाते हैं। आपको दूसरों की प्रॉब्लम कभी समझ में नहीं आएगी। जैसे कोई भी आकर के आपको अपनी प्रॉब्लम बताए, और इस वजह से भी आपकी जो पर्सनल लाइफ है ना, वो बहुत अच्छी नहीं रहने वाली है। एक तो ये जो हिटलर शाही रवैया है आपका, नेचर है, उम्र के साथ बढ़ता हुआ दिख रहा है ये नेचर, और अनप्रेडिक्टेबल बिहेवियर है सामने वाले के लिए, जो कि आपको नहीं जानते हैं कि आपका नेचर ही है एक्सट्रीम वाला।
साथ ही ये जो है सामने वाले की फीलिंग को नहीं समझना। अब दिक्कत यहाँ ये आएगी कि जब आपके सामने कोई बैठ करके आपको समझाने की कोशिश करेगा कि देखो मैंने इस वजह से ये किया, तो आप कभी भी नहीं समझ पाएंगे। आपने जो एक सो, एक, एक, अ, सोच बना ली अपने दिमाग में कि इसने ये गलत किया तो गलत किया भाई, फिर मैं नहीं सुन रहा किसी की, ये वाला नेचर है आपका। होता क्या है कि जब आपकी हथेली में मर्क्यूरी के माउंट के ऊपर लाइनें बहुत ज़्यादा नहीं होती है तो सामने वाला जब आपको अपनी प्रॉब्लम बता रहा होता है तो आप उसको फील नहीं कर पाते, यानी आप अपने आप को उस इंसान की जगह पे रखकर नहीं देख पाते। और जब आप अपने आप को उस इंसान की जगह पे रख के नहीं देखेंगे तो आपको पता कैसे चलेगा कि वो इंसान उस वक्त, उस इंसान ने उस वक्त ऐसा काम क्यों किया। तो यही है कि यहाँ आपको नहीं समझ में आएगा, तो ना तो आप अच्छी सलाहकार कभी बन पाओगे और ना ही कभी किसी, कोई भी इंसान आपको अपनी फीलिंग बताना चाहेगा, क्योंकि उसको ऐसा लगेगा, लग जाता है लोगों को ये तो बस ऐसे ही सुन रहे हैं, समझ तो रहा, रहे नहीं है मेरी बात। तो ये भी थोड़ी बहुत दिक्कत है जिस वजह से पर्सनल लाइफ में प्रॉब्लम, अ, रहने के चांसेस हैं। यात्राएं हमेशा आपके लिए लाभकारी रहने वाली। मैंने पहले भी बोला है कि आपका ऐसा खुद का काम होगा, ऐसा काम होगा आपका जहाँ TRAVELLING बहुत होगी और वो जो TRAVELLING है वो काफ़ी बेनिफिशियल होगी आपके लिए। देखिए दुश्मन तो हैं लेकिन वो हार्मफुल नहीं है, ऐसा नहीं है कि आपको नुकसान कभी पहुंचा पाएंगे। सोचना अलग बात है, पहुंचाना अलग बात है। तो सोचने वाले तो बहुत से मिलते हैं लेकिन कभी कोई नुकसान आपको पहुंचा नहीं पाएंगे। लिटिल फिंगर आपकी पहले पर्व तक पहुंच रही है तो ऑब्वियस सी बात है आपका, अ, टाइम मैनेजमेंट बहुत अच्छा है, आप डिसिप्लिन हैं, आपने किसी को समय दिया है तो समय पर पहुंचना पसंद करते हैं, आलसी नहीं है। ऐसा नहीं है कि कोई अपॉर्चुनिटी आपको मिली और आपने उसका लाभ नहीं उठाया। अ, अलग बात है कि किस्मत अभी फेवर में नहीं है तो बड़ी अपॉर्चुनिटी हल्की सी दूरी पे है, अभी मुश्किल तो है, दिक्कत तो है थोड़ी बहुत हथेली में, बट हाँ तरक्की बहुत मिलने वाली है आपको, बहुत ज़्यादा मिलने वाली है। इनफैक्ट उंगलियों के जो पर्व हैं बहुत ज़्यादा चौड़े हैं तो आलस आता है आपको, आ, आज के काम को कल पे टालने की आदत है। ये वर्क प्लेस की बात मैं नहीं कर रही हूँ, घर के अंदर की बात कर रही हूँ। जहाँ पे आप रहते होंगे तो आप देखते होंगे कि जैसे, आ, कपड़े हैं या एक होता है ना इंसान का अपना रहने का सलीका होता है, तो वहाँ पर थोड़ी सी वीकनेस दिख रही है। मर्करी का माउंट आपका बहुत ज़्यादा वीक है तो ये वीक, अ, कम्युनिकेशन को शो करता है। ऐसे लोगों के पास शब्दों की कमी पाई जाती है। जहाँ बात आती है सही शब्दों के ज़रिए सामने वाले तक अपनी बात पहुँचाने की, तो शब्द की कमी होने के कारण ये कभी भी अपनी बात को सही से नहीं समझा पाते हैं। अगर मामला ऐसा आ गया इनके लाइफ में कि ये जैसा कहेंगे सामने वाला वैसा ही समझेगा, यकीन मानिए खुद के लिए ये खुद ही मुसीबत बन जाते हैं, क्योंकि ये कभी भी ये साबित नहीं कर पाते हैं कि इस मामले में मैं गलत नहीं हूँ। और ये दूसरों से शिकायत करते हैं कि सामने वाला इनको समझता नहीं है। समझे कैसे? क्योंकि कोई भी इंसान आपको तभी समझता है जब आप उसको समझाना चाहते हैं खुद को। एक शब्द ही तो माध्यम है अपनी बात को सामने वाले तक पहुंचाने की। फीलिंग कोई नहीं समझता, आप जैसा कहेंगे सामने वाला वैसा ही समझेगा। हाँ, बहुत कम ऐसे लोग होते हैं जो स्पिरिचुअलिटी एक्टिव होते हैं, उनको आपकी फीलिंग समझ में आती है, बट उनकी जो संख्या है वो बहुत कम है। अब क्या है, शब्दों पे पकड़ कमज़ोर, अपनी बात रखनी नहीं आती है अच्छे से, तो मुश्किलात तो बहुत जगह पे आई होंगी, पर्सनल लाइफ में भी आती है, प्रोफेशनल लाइफ में भी आती है। काम ये करते हैं, क्रेडिट कोई और लेके चला गया। आपको अपने कम्युनिकेशन पे वर्क करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। जुपिटर का माउंट ठीक है, लेकिन ये शिफ्ट होता हुआ सैटर्न की तरफ देख रहा है तो ज़बान में कड़वाहट बैठ जाती है, चेहरा चिड़चिड़ा जैसा हो जाता है।
इस वजह से इनके खुद के फैमिली के लोग भी इनसे बात करना पसंद नहीं करते हैं, अवॉइड करते हैं इनको, क्योंकि जहाँ ऐसा कोई मामला आया, इनसे सलाह मशवरा करने की उनको ज़रूरत महसूस हुई, वो इनके पास बैठे और बात अभी शुरू भी नहीं हुई कि बस इनका चेहरा उतर जाता है, भौं इनकी तन जाती है। कहते हैं अच्छी बात, लेकिन बोलने का तरीका थोड़ा निगेटिव हो जाता है। तो ऑब्वियस सी बात है, कोई भी ऐसे लोगों के साथ बहुत देर तक बैठना पसंद नहीं करते, लोग इनको अवॉइड करना स्टार्ट कर देते हैं। तो पर्सनल लाइफ में प्रॉब्लम तो रहने वाली है। आपको अपने अंदर सुधार करने की बहुत ज़रूरत है। इनर मास आपका ठीक है, बहुत ज़्यादा वीक नहीं है, लेकिन राहु की लाइन की लगातार कट की वजह से कभी-कभी हेल्थ इश्यूज आने के चांसेस हैं, तो अपने स्वास्थ्य का आप जितना हो सके उतना ध्यान रखिएगा। तब तक जब तक स्थिति आपकी हथेली में अच्छी नहीं हो जाती, यानी जब तक राहु की लाइन का प्रहार आपकी हथेली में बना हुआ है। ये किस उम्र तक है वो मैं एज आपको बता दूंगी। वीनस माउंट ठीक है आपका, लग्जीरियस लाइफ आपको पसंद है, आप चाहते हैं कि आपकी लाइफ जो है वो फुल ऑफ लग्जरीज हो, लेकिन एडिक्शन नहीं है उसका। कभी-कभी काम की वजह से यदि आपको उन सुख सुविधाओं से दूर भी रहना पड़े तो आप उस काम के लिए वो त्याग करने को तैयार रहेंगे। मून माउंट आपका ठीक है, बढ़िया है। बाहरी लोगों की मदद आपको बहुत मिलेगी, खास करके वो लोग जो आपको बचपन से नहीं जानते हैं। आपके बच्चे विदेश या तो स्टडीज़ के लिए जाएंगे, पढ़ाई के लिए जाएंगे, या फिर वहीं पे जाकर के फॉरेन सेटलमेंट ले लेंगे। मून माउंट पर इस तरह से यदि छोटे छोटे क्रॉस के साइन बनते हैं तो ये टेम्प्रेरी होते हैं, ये परमानेंट नहीं होते, क्योंकि बहुत डार्क नहीं है। अभी हाल फिलहाल जब आपकी सोच निगेटिव होती है तो आप ध्यान देना कि आपके मून माउंट के ऊपर छोटे छोटे क्रॉस के साइन बनने स्टार्ट हो जाएंगे। तो ये तत्कालीन यानी प्रेजेंट सिचुएशन को बताता है, अभी फ़िलहाल जो आपके हालात हैं। निगेटिव सोच है तो ये निगेटिविटी को शो कर रहा है, और जब आपकी सोच निगेटिव हो जाती है तो कहीं ना कहीं तरक्की बहुत अच्छी नहीं मिल पाती है। तो इंसान करे भी क्या, जब हालात आपके फेवर में नहीं होता है तो आप चाह करके भी अच्छा नहीं सोच पाते हैं, क्योंकि इंसान है, भगवान तो है नहीं। ये हालात अभी रहने वाले हैं कुछ वक्त तक, तकरीबन एक से डेढ़ साल तो रहेंगे, उसके बाद से आपके आपके लाइफ की जो, की जो स्थिति है वो बहुत बेहतर होने वाली है, लेकिन अभी एक डेढ़ साल तो दिक्कत है। लाइफ पार्टनर के साथ अनबन की स्थिति रहने वाली है, मैंने पहले भी बोला है, मन आ, मन मुटाव, मतभेद रहेगा, मनभेद नहीं, मतभेद बहुत रहेगा, यानी आप लोग कभी भी एक मत पर नहीं आ पाएंगे, असहमति रहने वाली है। विदेशी धरती से धन के आगमन के सभी साइन हैं आपकी हथेली में।
मरकरी के माउंट पे ट्रायंगल के साइन का पाया जाना आपकी चतुराई को बताता है, व्यक्त करता है। ऐसे ही लोगों को यदि महसूस हो जाए कि इनके दुश्मन इनके लिए मददगार साबित हो सकते हैं तो तत्कालीन ये अपनी दुश्मनी भूल करके उनसे मदद लेने को तैयार हो जाएंगे। और कभी-कभी ऐसा भी होता है जिनके हथेली में मरक्यूरी के माउंट पे ट्रायंगल का साइन पाया जाता है, इनके दुश्मन को पता भी नहीं चलता कि कब वो इनके फेवर में काम करने लगा। इतनी चालाकी से ये उसको हैंडल करते हैं। तो इन लोगों का बिज़नेस में अच्छा करना कोई बड़ी बात नहीं है, ये लोग बिज़नेस में बहुत अच्छा करते हैं। बट आपका बिज़नेस में जाने का जो टाइम है वो मैं आपको बताऊंगी। अब आपकी लाइफलाइन के ऊपर चलते हैं और देखते हैं कि आपके फ्यूचर में क्या कुछ होने जा रहा है, क्योंकि पास्ट बहुत ज़्यादा डिस्कस हो चुका है। तो आप फ्यूचर को लेकर के बताएंगे। आपकी हथेली को देख करके ऐसा लग रहा है कि जो चीज़ें दिख रही हैं वो मैं बता रही हूँ। इश्यूज़ आपकी हथेली में कायम है 2024 के बर्थ मंथ तक, और 2024 के बर्थ मंथ के बाद within a four to five month maximum एक बहुत बड़ी खुशी आपको मिलेगी। ध्यान से सुनिएगा, within a four to five month एक बहुत बड़ी खुशी आपको मिलेगी, लेकिन साथ ही बहुत बड़ी प्रॉब्लम भी आएगी। दोनों चीज़ें हैं। तो ये जो खुशी है ये मिड के बाद ही आएगी, यानी 2024 के मिड के बाद ही आएगी और 2025 स्टार्ट होने से पहले आएगी ये खुशी। और ये जो गम है ये इस खुशी के बाद आएगा या इसी के करीब होगा। ये जो भी प्रॉब्लम है इसी के करीब है और उसके बाद प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ये प्रॉब्लम बड़ी है। एक प्रॉब्लम 2024 के बर्थ मंथ से पहले भी आता हुआ दिख रहा है, यानी कुल मिलाकर के ये जो साल है और यहाँ से आप ऐसे समझो कि 2024 के बर्थ मंथ से पहले भी प्रॉब्लम है एक, और तकरीबन हाँ बर्थ मंथ से पहले एक प्रॉब्लम आ गया। देन हम चलते हैं फिर 2025 के फैब, हाँ मैक्सिमम इतना टाइम लेना है, 2025 के फैब तक सेकंड प्रॉब्लम आएगी। और इसी यानी मिड से लेकर के 2025 के फैब के बीच ही आपको एक खुशी, बहुत बड़ी खुशी मिलेगी, बहुत बड़ी, अब तक की सबसे बड़ी खुशी होगी आपकी लाइफ की, वो मिलने जा रही है। तो कुल मिलाकर के अभी जितना टाइम बचा है तो तकरीबन दस ग्यारह मंथ के अंदर दो प्रॉब्लम, ठीक है, और एक बहुत बड़ी खुशी मिलते हुए दिख रही है। 2026 की बात की जाए तो बहुत अच्छा जाएगा और फिर 2027 में इश्यूज आते हुए दिख रहे हैं। तो कुल मिलाकर के अभी आपकी लाइफ में जो प्रॉब्लम है, जैसे खुशी है प्रॉब्लम है, खुशी है प्रॉब्लम है, ये रहने वाली है तकरीबन छः साल तक। इस पर फोकस ना करके, क्योंकि छः साल का समय बड़ा लंबा होता है, हम अभी बात करेंगे फ़िलहाल अभी 2024 में से लेकर के ये जो अभी टाइम रेस्ट बचा हुआ है, या हो सकता है ये प्रॉब्लम आ भी गई हो, क्योंकि साल का अप्रैल तो चल रहा है, तो शायद ये प्रॉब्लम आ गई हो जिसकी जिक्र, जिसके बारे में मैं बात कर रही हूँ अभी, ठीक है। आगामी एक बड़ी खुशी मिल रही है आपको और एक इश्यूज आ रहे हैं 2025 के फैब से पहले।
ये खुशी जब आपको मिलेगी, ये बहुत बड़ी खुशी है, जब आपको मिलेगी तो आप फिर से आएंगे मेरे पास, अपनी एक पाम, अपने पाम की एक पिक मुझे भेजना आप, फिर मैं आगे का बताऊंगी कि ये प्रॉब्लम है क्या। और बेसिकली इस प्रॉब्लम से निजात पाने के लिए आपको क्या करना है, प्रॉब्लम मैं बताऊंगी नहीं आपको, लेकिन उसका सॉल्यूशन मैं बताऊंगी। तो आपको सुंदरकांड का पाठ करना है मंगलवार को और शनिवार को। अंगूठा आपका काफ़ी बैक की तरफ ये मुड़ता हुआ दिख रहा है। आप माहौल में ढल जाते हैं, दोस्त होंगे आपके, हाँ बहुत क्लोज नहीं होगा कोई, लेकिन दोस्त आप बनाने में माहिर हैं। आप चाहें तो दोस्त बना सकते हैं, लेकिन कंटिन्यू वो रिश्ता आपका टिकता नहीं होगा, वो बात अलग है। रिस्क टेकिंग नेचर है आपका, और साथ ही आप प्लानिंग के साथ वर्क नहीं करते हैं, प्लान बनाने में थोड़े से वीक हैं आप। तो जहाँ प्लानिंग नहीं है, रिस्क लेने की आदत है, तो कहीं ना कहीं कभी ना कभी ज़िंदगी में आपको नुकसान ये दे करके जाता है। आपका लेफ्ट पाम ये आपके पास्ट कर्मा को बताता है, यानी कि जिस हथेली से आप सिग्नेचर या रोज़मर्रा के काम नहीं करते हैं, रेस्ट में जो हथेली होती है उसको हम लोग एक्टिव पाम की श्रेणी में नहीं रखते हैं। तो ये जो लेफ्ट पाम है ये आपका एक्टिव पाम नहीं है, आपका एक्टिव पाम आपका राइट पाम है, तो वो आपके प्रेजेंट यानी इस जन्म के कर्मा के बारे में बताता है और ये पास्ट लाइफ कर्मा के बारे में बताता है। तो पास्ट लाइफ का कर्मा आपके इस लाइफ के कर्मा से थोड़ा ज़्यादा बेहतर था। तो इस वजह से क्या होता है, जब आपका पास्ट लाइफ का कर्मा आपकी इस लाइफ टाइम के कर्मा से ज़्यादा बेहतर हो जाता है तो तरक्की में ये देरी को शो कर देता है। यानी तरक्की मिलती है, भाग्य में जो लिखा है वो तो मिलेगा, लेकिन वो देरी से मिलता है। तो फिलहाल एकदम हाल फिलहाल जो घटनाएं होने वाली हैं इसका मैंने प्रेडिक्शन किया है। जब ये घटनाएं हों आपकी लाइफ में, आप आकर के मुझे बताना, फिर आगे का मैं आपको बताऊंगी। तो ये थे, ये था आपके पाम का एनालिसिस। और तो कुछ और तो कुछ खास साइन दिख नहीं रहे। हथेली आपकी बिजनेस करने वाली हथेली है, तो आगे चल कर के आप बिजनेस में जाने वाले हैं। फिलहाल अभी तो नहीं। बिजनेस की तरफ आपके मूव करने का जो टाइम है वो अभी लेट है, तो उसको, आ, उसके बारे में किसी भी तरह का कोई प्रेडिक्शन करना सही नहीं होगा, क्योंकि टाइम भी बहुत लंबा है, छः साल का टाइम है उसकी तरफ आपके जाने का। तो फिलहाल जो घटनाएं हैं हम उस पर फोकस करते हैं। जैसे ही ये घटनाएं हों या विद इन मतलब within a ten to eleven month ये सभी चीज़ें होने होती हुई दिख रही हैं, तो जैसे ही ये हो आप आए, मुझसे संपर्क करें, मैं आगे का आपको फ्यूचर बता दूँगी। Take care, bye bye.